नमस्कार दोस्तों, मैं हूं धर्म तीजा, meri kheti sachi kheti में आपका स्वागत है। भारतीय मौसम विभाग IMD ने एक तस्वीर जारी की है जिसमें ये बताया गया कि 19 मई को यहाँ पर ये यहाँ पर साउथ वेस्ट मानसून की एडवांसमेंट शुरू हो गई है। बंगाल की खाड़ी के दक्षिण में, ये बंगाल की खाड़ी यहाँ पर होती है, इसके दक्षिण में अंडमान ये द्वीप हैं और अंडमान ये इसके दक्षिण में, यहाँ पर ये शुरुआत हो गई है, एक्टिविटी शुरू हो गई है। इस तस्वीर में भी दिखाया है यहाँ पर ये 19 मई को एक्चुअल है ये। और नॉर्मली क्या होता है कि भाई मानसून जो है ना एक जून को ये लाल लाइनें जो हैं ये नॉर्मल मानसून की तारीखें हैं और ये नीला जो है ये एक्चुअल है, ये असल में जो हो रहा है। एक जून को मानसून केरल के तट पर दस्तक दे देता है, लेकिन इस बार मानसून की थोड़ी सी लेट होने की चार जून को आने की संभावना है, जबकि दूसरी एक एजेंसी है स्काईमेट weather, उन्होंने कहा है भी केरल में मानसून सात जून को आएगा, सात दिन लेट से आएगा। कारण कारण ये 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 भारत का नक्शा है और यहाँ पर ये एक समुद्री तूफान फेबियन नाम से है, ये हिंद महासागर के साउथ वेस्ट में है, ये एक डेवलप हो गया। इस तूफान के कारण ये जो हमारी मानसून की साउथ वेस्ट मानसून की हवाएं होती है ना, वो ऐसे लेकर और ये ऐसे आती हैं, ये घूम के आती हैं इधर से, यहाँ से घूम के फिर ये यहाँ से एंटर करती हैं। तो ये इस तूफान की हवाएं जो हैं साउथ वेस्ट मानसून की हवाओं को रोक कर रखेगी, इसलिए ये लेट हो रहा है। और ये जो तस्वीर आप देख रहे हो आज सुबह ही सैटेलाइट से ली गई है। इसमें क्या है कि आप यहाँ पर देख रहे हो एक पश्चिमी विक्षोभ जो ज़्यादा मजबूत नहीं था, ये यहाँ से निकलने को तैयार है पहाड़ी इलाके से। अब एक और पश्चिमी विक्षोभ यहाँ पर तैयार हो रहा है, ये 22 और 23 तारीख को यहाँ पर एंटर करेगा, गतिविधियाँ शुरू हो जाएंगी इसकी। तो ये जो पश्चिमी विक्षोभ यहाँ पर जब ये पहाड़ी इलाकों से टकराएगा तो उत्तर भारत के पंजाब, हरियाणा, मध्य प्रदेश, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, ये सारा एरिया उत्तर भारत का मैदानी एरिया जो है 23 से 25 मई के दौरान कहीं पर कम कहीं पर ज़्यादा वाइड स्प्रेड बारिश, बादलों की गड़गड़ाहट, तेज हवाओं की संभावना बन रही है। मध्यम बारिश की, अच्छी बारिश की संभावना बन रही है, तेज हवाएं भी चलेंगी। लेकिन लेकिन अभी 20 से 22 तारीख तक दक्षिणी उत्तर प्रदेश हो गया, राजस्थान, पश्चिमी राजस्थान का एरिया हो गया और उत्तर मध्य प्रदेश का एरिया हो गया। यहाँ पर गर्मी, काफ़ी गर्मी बनी रहेगी, लू चलेगी। अभी छत्तीसगढ़, झारखंड में भी गर्मी लू चलेगी, तेईस तारीख तक चलेगी। भारतीय मौसम पूर्व अनुमान केंद्र ने आज सुबह ही सैटरडे को 20 मई को सुबह पौने आठ बजे एक बुलेटिन जारी किया है 20 मई से लेकर 24 मई तक के बारे में डिटेल में देखते हैं। उससे पहले एक मैं आपको बता दूं कि भाई IMD के मुताबिक छियानवे परसेंट औसत बारिश की संभावना है इस साल, सामान्य मानसून की संभावना सड़सठ परसेंट है। आइए अब डेट वाइज और स्टेट वाइज देख लेते हैं कि इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट ने क्या प्रेडिक्शन की है। अब 20 मई की बात करूं तो 20 मई को देखो जी, यहाँ पर राजस्थान में, राजस्थान में, मध्य प्रदेश में और उत्तर प्रदेश में गर्मी का प्रकोप रहेगा, लू चलेगी। 21 मई को भी कमोबेश वही सिचुएशन रहेगी, लेकिन यहाँ पर छत्तीसगढ़, झारखंड में भी लू चलेगी, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश में और पश्चिमी राजस्थान में गर्मी की संभावना है, लू चलेगी।
अब 22 तारीख से जो एक्टिविटी शुरू हो रही है 22 मई से राजस्थान में धूल भरी आंधी चलेगी, 40 से 50 किलोमीटर की स्पीड से चल सकती है। गर्मी बनी रहेगी, मध्य प्रदेश में गर्मी थोड़ी कम हो जाएगी। पश्चिमी विक्षोभ के कारण 23 मई से जो एक्टिविटी शुरू होगी उसमें पूर्व पहाड़ी इलाके में और ये पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश में जो है ना थंडरस्टॉर्म, हल्की फुल्की लाइटिंग होएगी, बिजली गरज चमक होएगी, कहीं कहीं पर हल्की बारिश हो सकती है। लेकिन धूल भरी आंधी राजस्थान में चलती रहेगी 40 से 50 की स्पीड पर। तेज हवाएं तो यहाँ पर पूरे उत्तर भारत में 30 से 40 की स्पीड पर उत्तर प्रदेश में भी चलती रहेंगी। और इधर पूर्वी भारत में जो है ना बारिशों का दौर जारी रहेगा। 24 मई की बात करूं तो पूर्वी भारत में बारिशें जो है हैवी बारिश होती रहेगी असम मेघालय साइड में, और इधर मौसम सुहावना बना रहेगा। पंजाब, हरियाणा, राजस्थान, दिल्ली में बारिशें हो सकती है, वाइड स्प्रेड बारिश हो सकती है। धूल भरी आंधी राजस्थान में चलती रहेगी। मध्य प्रदेश में मौसम नॉर्मल हो जाएगा।